आज हम एकदम लाजवाब मसालेदार कटहल की सब्ज़ी बनाएंगे कि आप ना चिकन मटन सब कुछ भूल जाएंगे। एकदम देसी स्टाइल में कुछ मसाले के साथ एकदम नए तरीके से हम बनाएंगे। बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगी खाने में। वैसे तो आप इसका टेक्सचर देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं ये कितना मसालेदार लजीज बने हैं। कटहल तो मेरा फेवरेट है और इस तरीके से बनाएंगे ना तो ये सब्ज़ी आपका भी फेवरेट हो जाएगा, ये गारंटी मेरी। Hello friends, मैं हूँ श्रीतमा। तो चलिए शुरू करते हैं ये मसालेदार कटहल की सब्ज़ी। तो सबसे पहले चलिए कटहल को काट लेते हैं। कटहल जो होते हैं अंदर से बहुत ही स्टिकी होते हैं, तो उसके लिए आपको सरसों के तेल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इससे आपका हाथ गंदे नहीं होंगे और आपका चाकू भी गंदे नहीं होंगे। यहाँ मैंने कटहल को मार्केट से कटवा के लिया है। वेट से मापे तो ये एक किलो का है। अगर आप बाज़ार से ले रहे हैं तो कटहल को कटवा के ले लें, और अगर आप खुद काटेंगे तो पहले कटहल को आप बीच से काटिए। इसका बीच का पार्ट को काट के फेंक देना है। आप इसको जितना मोटा आपको काटना है पहले काट लीजिए और ऐसे छिलका निकाल लीजिए। कटहल को काट के पानी में डाल देना है, नहीं तो ये जो है काला पड़ जाएगा। चाहे तो आप इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं। इसका जो बीज है उसे आप चाहे तो रख सकते हैं या चाहे तो आप निकाल भी सकते हैं। ज़्यादा पके हुए बीज को आप निकाल लीजिए और अगर बीज कच्चा है तो आप इसे रख लीजिए। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। तो इसे मैंने पीसेस में काट लिया है। अब कटहल को उबालने के लिए एक प्रेशर कुकर लेंगे, थोड़ा सा पानी के साथ। अब इसमें कटहल को डाल देंगे, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक जाएगा इसमें। फ्लेवर के लिए यहाँ पर मैंने एक छोटी इलायची, एक लौंग, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा लिया है, तो इसे डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। कुकर के ढक्कन लगा के इसे हाई फ्लेम पर एक सीटी आने तक उबाल लेंगे। एक से ज़्यादा सीटी नहीं लगानी है, नहीं तो कटहल ओवर कुक हो जाएगा। तो जैसे ही एक सीटी लग जाएगी इसमें गैस को बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जब तक कुकर हमारा ठंडा हो रहा है इस दौरान मसाला के लिए तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने तीन मीडियम साइज्ड प्याज को राफली काट लिया है। उसी के साथ लहसुन है एक इंच, अदरक इसे भी राफली काट लिया है। अब एक ग्राइंडिंग जार में प्याज, अदरक और लहसुन को डालकर इनको दरदरा पीस लेंगे। ध्यान रहे इनका फाइन पेस्ट ना बनाएं।
ये देखिए ऐसे दरदरा सा रखना है इसे, इससे मसाला खाने में बढ़िया लगेगा। तो मसालेदार कटहल को ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए अभी हम एक स्पेशल मसाला तैयार करेंगे। कुकर को साइड में रख देते हैं और इस गैस पर एक फ्राई पैन चढ़ा के पैन को थोड़ा सा हीट कर लेंगे। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा, दो छोटा चम्मच साबुत धनिया, दो तेज़पत्ता इसे ऐसे तोड़ के डाल देंगे। उसी के साथ यहाँ मैंने लिया है चार सूखे लाल मिर्च, तीन छोटी इलायची, दो तीन लौंग, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा और साथ में चार पांच साबुत काले मिर्च लिया है। तो इन मसाले को हमें लो मीडियम फ्लेम पर दो मिनट चलाते हुए हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेना है, जब तक कि मसाले का कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। तो दो मिनट बाद आप देख सकते हैं मसाले का कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो आप देख सकते हैं मसाला हमारा बढ़िया भुन चुके हैं। अभी गैस बंद करके मसाले को ठंडा कर लेते हैं और फिर ठंडा हो जाने के बाद इन मसालों को हमें ग्राइंडिंग जार में पीस लेना है। तो जब तक मसाला हमारा ठंडा हो रहा है उस दौरान हम कटहल को चेक कर लेते हैं। कुकर ठंडा हो जाने के बाद कुकर के ढक्कन खोलते हैं और ये देखिए हमारा कटहल जो है उबल गए हैं, एकदम सही उबाला है। कटहल को बहुत ज़्यादा बॉयल ना करें क्योंकि इसे हम ग्रेवी के साथ बाद में भुनेंगे। तो कटहल को और उसके पानी को अलग कर लिया है। यहाँ कटहल को फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल देंगे। यहाँ मैंने सरसों का तेल लिया है, इससे कटहल की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो तेल को बहुत ज़्यादा गर्म कर लेना है। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें उबले हुए कटहल डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से गोल्डन करके फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से थोड़ी-थोड़ी देर में चलाते हुए हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो कुछ देर बाद आप देख सकते हैं इसे हमने बढ़िया फ्राई कर लिया है। इससे जब आप ग्रेवी बनाएंगे ना, मतलब मसाला बनाएंगे ना, तो खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे सब्ज़ी। आप देख सकते हैं कटहल को फ्राई करके इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। तो इसे हम साइड में रख देते हैं और उसी तेल में हम आलू को फ्राई कर लेते हैं। यहाँ मैंने एक बड़े साइज़ के आलू को क्यूब्स में काट लिया है। हल्का सा हल्दी और थोड़ा सा नमक जाएगा इसमें और आलू को हमें एकदम गोल्डन करके फ्राई कर लेना है। ये देखिए आलू को एकदम गोल्डन करके फ्राई कर लिया है। तो इसे भी साइड में रख के उसी बची हुई तेल में हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच साबुत जीरा, जीरा को चटकने देते हैं। उसी के साथ एक छोटी इलायची, एक लौंग और एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। मसाले को हमें कुछ सेकंड्स भून लेना है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा काजू लिया है, काजू बिल्कुल ऑप्शनल है, इसे भी कुछ सेकंड्स भून लिया है मैंने। फिर उसके बाद यहाँ पर हम प्याज अदरक लहसुन का जो पेस्ट बनाया था ना, उसे डाल देंगे। तो इन सबको अच्छे से मिला देंगे और मसाले को हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसका कलर जो है लाइट ब्राउन ना हो जाए, मतलब मसाले जो है बढ़िया भुन ना जाए। तो जब तक मसाला हमारा भुन रहे हैं उस दौरान ये साबुत मसाले को पाउडर कर लेते हैं। और ये देखिए, ये स्पेशल भुनी हुई मसाला हमारा तैयार है। आप देख सकते हैं मसाला का टेक्सचर कितना बढ़िया। इसे आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर में भर के बहुत दिन तक यूज़ कर सकते हैं। और ये मसाला डालने के बाद आपको अलग से कोई धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला कुछ भी नहीं डालना है। ये एक ही मसाला काफ़ी है। और इधर आप देख सकते हैं प्याज अदरक लहसुन जो है बढ़िया भुन चुके हैं और इसका कलर भी बढ़िया आ गया है। तो अब यहाँ पर मैंने दो टमाटर का पेस्ट डाल दिया है। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने मिक्सी में पेस्ट बना लिया है। टमाटर को हमें अच्छे से भून लेना है। तो अभी यहाँ पर इसे ढक देती हूँ। बीच बीच पे आपको इसे चलाते रहना है ताकि मसाले जो है चिपके नहीं। तीन चार मिनट बाद ढक्कन खोलते हैं। बीच में मैंने ढक्कन खोलकर एक दो बार इसे चलाया है। और ये देखिए मसाले का कलर कितना बढ़िया आ चुका है। तो अभी यहाँ पर हम कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और उसी के साथ हमने जो भुनी हुई स्पेशल मसाला बनाया है ना, उसे डाल दिया है एक छोटा चम्मच। और स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। इसे हमें एक मिनट भून लेना है जब तक कि ये थोड़ा सा ड्राई ड्राई सा हो ना जाए। तो दो मिनट बाद आप देख सकते हैं मसाले हमारा बढ़िया भुन चुके हैं। तो अभी यहाँ पर आलू डाल देंगे और आलू के साथ मसाले को और एक मिनट भून लेते हैं। तो एक मिनट बाद अभी यहाँ पर कटहल का पानी डाल देते हैं। कटहल को उबालने के लिए मैंने जो पानी का इस्तेमाल किया था ना, वो पानी डाल देंगे। इसे हमें फेंकना नहीं है, इसे सब्ज़ी में डाल देना है। इससे सब्ज़ी का टेस्ट और भी अच्छा आएगा। तो लो मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट मसाले को भूनने के बाद ढक्कन खोलते हैं और आप देख सकते हैं मसाले से बढ़िया तेल सेपरेट हो चुके हैं। थोड़ा सा मिलाने के बाद यहाँ पर मैंने दो स्लिट किए हुए हरी मिर्च, थोड़ा सा धनिया पत्ता और थोड़ा सा कसूरी मेथी डाला है बढ़िया फ्लेवर के लिए। और अभी यहाँ पर फ्राई किए हुए कटहल डाल देते हैं। तो इस वक्त हमें कटहल को दो से तीन मिनट लो मीडियम फ्लेम पर भूनना है। इससे सब्ज़ी का टेक्सचर और स्वाद दोनों ही बढ़ जाएगा।
तो दो तीन मिनट बाद ये देखिए कटहल को मसाले के साथ बढ़िया भून लिया है मैंने। अभी यहाँ पर हम एज रिक्वायर्ड पानी डाल देते हैं। यहाँ पर मैंने दो कप पानी डाला है। जितना ग्रेवी आपको इस सब्ज़ी में चाहिए उसके हिसाब से आप पानी डाल लीजिए। तो पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर देने के बाद यहाँ पर मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दिया है। अभी इसे ढक देते हैं और ढक के इसे लो मीडियम फ्लेम पर कुछ देर पकने के लिए छोड़ देते हैं। चार पाँच मिनट बाद ढक्कन खोलते हैं और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कटहल की सब्ज़ी या मसालेदार कटहल जो भी कहे बढ़िया तैयार है। कटहल हमारा बढ़िया पक चुके हैं, साथ साथ आलू भी। तो आज हम इसे चावल के साथ सर्व करेंगे। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई, वीडियो के नीचे लाइक के बटन में क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए रेसिपी को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो मिलते हैं और एक नए रेसिपी के साथ और मेरी चैनल को देखते रहिए। Thank you, take care.